नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए class twelve psychology set three video लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, मैं आपको हर सेट में Psychology के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करवा रहा हूं। ठीक उसी तरह इस वीडियो के भी सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और अच्छे लेवल के हैं, वही क्वेश्चंस को लिया गया जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्पीयरमैन सिद्धांत में बुद्धि के कितने प्रकार बताए गए हैं? फ्रेंड्स, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि द्विकारक सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था, तो स्पीयरमैन ने। तो वही क्वेश्चन यहाँ पे है कि स्पीयरमैन के सिद्धांत में बुद्धि के कितने कारक बताए गए हैं। तो बिल्कुल सही ऑप्शन बी द सही आंसर दो। स्पीयरमैन के सिद्धांत में बुद्धि के दो कारक बताए गए हैं, आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, मैंने ऑलरेडी आपको कुछ और भी क्वेश्चंस डिस्कस कराए थे सिद्धांत के सिद्धांत से रिलेटेड, जैसे आपका स्पीयरमैन का द्विकारक सिद्धांत था, गिलफोर्ड का बहुकारक सिद्धांत, कैटेल का सिद्धांत था और गार्डनर का बहु बुद्धि का सिद्धांत, मल्टीपल इंटेलिजेंसी का जो सिद्धांत था। तो मैंने आपको ऑलरेडी ये सब डिस्कस करा दिए हैं। आपको जिस भी क्वेश्चन का आंसर पता रहे आप कमेंट करते चलिएगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा आज का, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कमेंट करोगे सभी लोग। कौन सा पद गिलफोर्ड के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? कौन सा पद गिलफोर्ड के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा लाभ, क्योंकि देखिए संक्रिय जो होता है, संक्रिया यानी ऑपरेशन जिसे कहते हैं, विषय वस्तु कंटेंट कहते हैं आप लोग, और उत्पाद का अंग्रेजी होता है प्रोडक्ट्स। तो ये सब जो है आपका ये गिलफोर्ड के सिद्धांत से संबंधित है। गिलफोर्ड ने जो तीन जो सिद्धांत था, गिलफोर्ड का तीन बीमाओं के आधार पर की गई है और हर बीमा में कुछ ना कुछ कारक थे। जैसे आपका पहला जो होता है संक्रिय ऑपरेशन, तो इसमें आपके थे छः कारक, इसमें आपके थे छः कारक। और सेकंड आपका यहाँ पर विषय वस्तु, तो विषय वस्तु में मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि इसमें होते हैं पांच कारक, और जो थर्ड आता है आपका उत्पाद, इसमें होते हैं छह कारक। तो छः पचे तीस है और तीस छः के एक सौ अस्सी, यानी कि एक सौ अस्सी जो होते हैं उनके कारक होते हैं किनका, तो गिलफोर्ड के सिद्धांत में। याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन थर्ड, किन मनोवैज्ञानिकों ने सांवेगिक बुद्धि का प्रतिपादन किया? किन मनोवैज्ञानिकों ने सांवेगिक बुद्धि का प्रतिपादन किया? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है साथियों। चलिए थर्ड का सही आंसर आपका याद रखोगे सभी लोग, ऑप्शन ए the right answer, Salovey एवं मेयर ने, सेलोवी एवं मेयर ने इमोशनल इंटेलिजेंसी का, इमोशनल इंटेलिजेंसी का क्या किया था, तो प्रतिपादन किया था। याद रखोगे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा साथियों क्वेश्चन फोर। चलिए फटाफट से कमेंट करते चलिए। वीडियो को अगर अभी तक ले आप लोगों ने शेयर नहीं किया तो प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो आपको समझ में आ रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। चलिए क्वेश्चन फोर है हमारा, <coughs> क्वेश्चन फोर है हमारा, डीएटी में किसका मापन होता है? डीएटी में किसका मापन होता है? एक मिनट, <coughs> डीएटी में किसका मापन होता है साथियों, फटाफट से बताइए। चलिए डीएटी का मतलब समझते हो सभी लोग। डीएटी का फुल फॉर्म होता है डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट। इसी तरह से आपका एक होता है जीएटीबी, ये भी आप याद रखोगे, ये सब इंपॉर्टेंट है जी। General aptitude, general aptitude T से हो गया आपका क्या टेस्ट, और बी से बैटरी, याद रखिएगा। फैक्ट का नाम सुने हो, F A C T, FACT, ये भी इसी के अंतर्गत आता है। फैक्ट जो होता है फ्लैंगन एप्टीट्यूड क्लासिफिकेशन टेस्ट, तो आप लोग याद रखोगे, ये सब इंपॉर्टेंट है। उसी प्रकार यहाँ का क्वेश्चन है हमारा, डीएटी किसका मापन होता है, डीएटी में किसका मापन होता है, तो याद रखिएगा अभिक्षमता का होता है, यानी एप्टीट्यूड का होता है, एप्टीट्यूड का होता है। आप नाम में ही इसका आंसर है, इसका मैंने फुल फॉर्म बताया ही आपको, डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट, याद रखें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साथियों। Selected Questions है N C E R T से, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके एग्जामिनेशन के लिए। मॉडल पेपर को आप देख सकते हो, N C E R T से सभी क्वेश्चंस आए हैं, मॉडल पेपर के जितने भी क्वेश्चन थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन फाइव, एक बालक की तैथिक आयु यानी कलानुक्रमिक आयु जिसे आप कहते हैं तथा मानसिक आयु बारह वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी। चलिए फटाफट से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने इस क्वेश्चन को इसलिए लाया ताकि आपको बुद्धि लब्धि का भी कुछ मतलब जानकारी, मतलब आप भूले हुए होंगे तो आप याद कर लोगे, बुद्धि लब्धि के बारे में भी आप याद कर लोगे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फटाफट से आप लोग कैलकुलेट कीजिए, फटाफट से कैलकुलेट कीजिए, ज्यादा कोई हार्ड नहीं। बिल्कुल ऑप्शन सी, ऑप्शन सी 120। कैसे, मैंने आपको आईक्यू का फॉर्मूला बताया था प्रीवियस वीडियो में, मैंने आपको बता, बताया था कि पहले जो होता है ऊपर क्या लिखा जाता है मानसिक आयु, तो मानसिक आयु हमारा 12 है और नीचे कलानुक्रमिक आयु जिसे आप तैथिक आयु यहाँ कह रहा है तो 10 हो गया और 100 से मल्टीप्लाई कर देते हो तो वन शून्य से वन शून्य गया, बारह दही है एक सौ बीस, यानी इसका सही आंसर आपका 120 साथियों, 120 सी वाले बिल्कुल सही है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन सिक्स, निम्न में से कौन सी तकनीक, निम्न में से कौन सी तकनीक मन में छिपी, मन में छिपी भावनाओं को जानने में उपयोगी है। निम्न में से कौन सी तकनीक अचेतन मन में छिपी भावनाओं को जानने में उपयोगी है। अचेतन मन मतलब समझते ही हो, तो इसका सही आंसर आपका देखिए स्थिति परक परीक्षण नहीं होगा, साक्षात्कार भी नहीं होगा, सिक्सटीन पी एफ भी नहीं होगा, इसका सही आंसर आपका वाक्य पूर्ति परीक्षण होगा साथियों, याद रखिएगा। वाक्य पूर्ति परीक्षण जो है आपका तकनीक अचेतन मन में छुपी भावनाओं को जानने में उपयोगी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन सेवन, निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व के स्वप्रतिवेदन मापक है। निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व के स्वप्रतिवेदन मापक है, तो सेवन का सही आंसर आपका ऑप्शन डी, याद रखोगे M M P I. M M P I जो है वो व्यक्तित्व के स्वप्रतिवेदन का मापक है साथियों। एम एम पी आई का फुल फॉर्म जानते हो, मिनेसोटा बहुपक्षीय व्यक्तित्व सूची, याद रखिएगा मिनेसोटा बहुपक्षीय व्यक्तित्व सूची।
इस परीक्षण का विकास हैथवे एवं मैकिनले द्वारा किया गया, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। चलिए बहुत अच्छी तैयारी है, याद तो है ही है आप लोगों को, लेकिन ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही रहने वाला है आपके लिए। व्यक्ति का स्वयं के बारे में उसकी क्षमताओं योग्यताओं का प्रत्यक्षण क्या कहलाता है? व्यक्ति का स्वयं के बारे में उसकी क्षमताओं योग्यताओं का प्रत्यक्षण क्या कहलाता है? तो स्वसंप्रत्यय, option C the right answer. स्वसंप्रत्यय जो होता है व्यक्ति का स्वयं के बारे में उसकी क्षमताओं योग्यताओं का प्रत्यक्षण कहलाता है। नेक्स्ट है साथियों हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, स्वप्रत्यक्षण का मतलब समझ गए ना, स्वसंप्रत्यय था, हाँ बिल्कुल स्वसंप्रत्यय द राइट आंसर, वही मैं सोचूं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नाइन, निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व व्यक्तित्व मापन की व्यवहारात्मक विश्लेषण नहीं है? निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व मापन की व्यवहारात्मक विश्लेषण नहीं है? तो नाइन का सही आंसर ऑब्जर्वेशन, प्रेक्षण, ये व्यवहारात्मक विश्लेषण नहीं है साथियों। प्रेक्षण ऑब्जर्व करके ऑब्जर्वेशन जो है आपका वो व्यवहारात्मक विश्लेषण नहीं है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, मन लगाकर पढ़िए, आपकी एग्जाम नज़दीक आ चुकी है, मन लगाकर पढ़िए, बिल्कुल एग्जाम में आपको क्वेश्चन इसी लगने वाले हैं, बस तैयारी अच्छी रहनी चाहिए, क्योंकि पढ़ता तो सभी कोई है लेकिन टॉप वही करता है जो सबसे थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ता है, जो सबसे थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ता है वही क्लास में टॉप करता है साथियों, याद रखिएगा। सभी बच्चे के क्लास में जो आते थे, मतलब आता है अगर एग्जाम में पचास नंबर का एग्जाम पूछा जाए तो अगर सभी का फोर्टी एट, फोर्टी एट आ रहा है तो अगर एक बच्चा फोर्टी नाइन ला देगा तो वही टॉप कर जाता है। यानी पढ़ता तो सब कोई है लेकिन जो थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ता है वही टॉप करता है, याद रखिएगा। रोसरा स्याही धब्बा निम्न में से किस श्रेणी में रखा जाता है? रोसरा स्याही धब्बा आपको पता होगा क्या होता है। यह परीक्षण जो हुआ था हरमन रोसरा द्वारा विकसित किया गया है। इसमें दस स्याही धब्बे जो होते हैं, इस तरह से दस स्याही धब्बे जैसे चित्र वाले दस कार्ड होते हैं और जो प्रयोजय होता है इन स्याही धब्बों को देख कर बताता है कि क्या देखा, मतलब क्या क्या देखा, किसी तरह से परीक्षण किया जाता है। उसी में रोसरा स्याही धब्बा जो होता है किस श्रेणी में रखा जाता है, यही क्वेश्चन है हमारा आज का। तो टेन का सही आंसर यह परीक्षण ऑप्शन बी प्रक्षेपी तकनीकें में रखा जाएगा। Option B the right answer, प्रक्षेपी तकनीकें। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन इलेवन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका ऑप्शन यहाँ पर चला गया है। चलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सकारात्मक दबाव को कहते हैं, सकारात्मक दबाव को कहते हैं स्पेस या यूस्ट्रेस या डिस्ट्रेस या बी और सी दोनों, बताइए। देखिए मैं आपको बता दूं डिस्ट्रेस का मतलब क्या होता है। डिस्ट्रेस करने का मतलब नकारात्मक दबाव, तो ये तो गया, बी और सी दोनों भी गया। स्पेस मतलब जगह होता है, eustress, yes eustress is the right answer. दबाव का वह लाभकारी स्तर है जिसके कारण व्यक्ति कार्य करने की ओर क्या होता है, अग्रसर होता है, मोटिवेटेड होता है और उपलब्धियां प्राप्त करता है, बहुत ज़्यादा नाम कमाता है, नाम और शोहरत कमाता है सकारात्मक दबाव के कारण। जैसे मैं अभी आपको पढ़ने के लिए करा हूँ, ये आपका सकारात्मक दबाव है। अगर यही कोई आपको निगेटिविटी फीलिंग दे दे तो आप नकारात्मक की ओर बढ़ जाइएगा या उसमें आप डिस्ट्रेस कर जाइएगा। नेक्स्ट है हमारा, निम्न में से कौन सा दबाव के कारण होने वाला सांवेगिक प्रभाव है?
निम्न में से कौन सा दबाव के कारण होने वाला संवेगिक प्रभाव है? तो याद रखिएगा ऑप्शन सी, मन में डर होना। मन में डर होना जो है वो दबाव के कारण होने वाला संवेगिक प्रभाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन थर्टीन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रह रहा है सभी। दबाव का प्रभाव व्यक्ति के किस पक्ष पर होता है? दबाव का प्रभाव व्यक्ति के किस पर होता है? बोर्ड मॉड्यूल क्वेश्चन है साथियों ये सभी क्वेश्चंस, तो याद रखिएगा। दबाव का प्रभाव व्यक्ति के किस पक्ष पर होता है? थर्टीन का सही आंसर आपका option D is the right answer. उपरोक्त सभी संज्ञानात्मक, संवेगात्मक, व्यवहारात्मक, उपरोक्त सभी इज द राइट आंसर. कहीं पे दिक्कत हो तो कमेंट करके बताया कीजिएगा। नीचे आपके कमेंट को मैं हर एक बच्चे के कमेंट को पढ़ता हूँ, हर एक मेरे जितने भी मित्र हमसे जुड़े होते हैं मैं हर सभी के कमेंट को पढ़ता हूँ, लाइक भी करता हूँ कमेंट को। जिनका कमेंट में कुछ मतलब कुछ पूछते हैं तो उनका मैं वहीं पे रिप्लाई भी करता हूँ। तो आप लोग फटाफट से, मेरा नंबर सभी को पता ही है, nine five two three two nine seven five nine six. तो किसी तरह की प्रॉब्लम हो तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, कॉल ज़्यादा ना किया कीजिए, कॉल करने से बहुत ज़्यादा हमें भी परेशानी होती है। हाँ, कभी एकदम इंपॉर्टेंट काम रहे तभी कॉल कीजिए। चलिए नेक्स्ट हमारा दबाव का सामना करने की कौन सी तकनीकें के तकनीकें तकनीकें यहाँ पर लेजारस एवं फॉकमैन द्वारा दी गई। दबाव के सामना करने की कौन सी तकनीकें लेजारस एवं फॉकमैन द्वारा दी गई? तो याद रखिएगा 14 का सही आंसर मैंने ऑलरेडी इस क्वेश्चन को कराया था सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में, तो याद होगा जब मैं चैप्टर वाइज करा रहा था तो। तो 14 का सही आंसर आपका ऑप्शन डी, ए और बी दोनों याद रखिएगा, समस्या केंद्रित और संवेगिक केंद्रित दोनों है, दोनों है इसमें रिलेटेड, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, दबाव का सामना करने में कौन सी तकनीक उपयोगी है? दबाव का सामना करने में कौन सी तकनीक उपयोगी है? तो 15 का सही आंसर याद रखिएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी व्यायाम, ध्यान, विश्रांति, ये सभी जो है दबाव का सामना करने में तकनीकी जो है उपयोगी तकनीकी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन 16, इसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, तो अगर आपने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो जाइए फटाफट से Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो के खत्म होते ही वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। 16 हमारा मनोविज्ञान में मानव व्यवहार को बांटा गया है। मनोविज्ञान में मानव व्यवहार को कितने मतलब किस तरह से बांटा गया है, तो ये मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताता हूँ, सामान्य या सामान्य में बांटा गया है। आप देखोगे चैप्टर थर्ड में तो आपके सारी जानकारियां मिल जाएंगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन सिक्स, नॉर्मल शब्द बना है सामान्य है, वही सामान्य असामान्य था ना, वहीं से मैंने इस क्वेश्चन को लिया है। नॉर्मल शब्द बना है, किससे बना है, तो ये लैटिन का भाषा है, नॉर्मा से बना है। याद रखिएगा लैटिन का भाषा है, नॉर्मा से बना है साथियों, याद रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, नॉर्मल शब्द है, ग्रीक है, लैटिन है, अंग्रेजी है, फ्रेंच है, कैसा है? नॉर्मल शब्द कैसा है बताना है, ग्रीक है, जर्मन है, लैटिन है, फ्रेंच है। तो बिल्कुल सही ऑप्शन बी लैटिन है, और किस शब्द से निकला है, नॉर्मा से। याद रखिएगा जिसको आप सामान्य कहते हो, सामान्य यानी थर्ड जो तीन क्वेश्चन मैंने लगातार अभी दिखाए आपको एक ही चैप्टर से रिलेटेड थे। नेक्स्ट है मनोव्याधिकी। मनोव्याधिकी शब्द का अर्थ है, मनोव्याधिकी शब्द का क्या अर्थ है?
नाइनटीन का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, मन का रोग, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी, कोमर द्वारा बताए गए चार डी, उन्होंने चार डी के बारे में बताया था, में से कौन सा सही है? तो ट्वेंटी में तो आपका भाई सही से सही option D the right answer. विसामान्यता, डिफियंस को, डेंजर को, खतरा डी से, और डिस डिसफंक्शन को, ये सब डी से इन्होंने बताया था कोमर द्वारा, तो याद रखिएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन है, निम्न में से कौन सा एक दुश्चिंता दुश्चिंता विकृति का प्रकार नहीं है? दुश्चिंता विकृति का प्रकार कौन नहीं है? तो इसका सही आंसर आपका ट्वेंटी वन का सही आंसर चलिए फटाफट से, दुर्भीति भी है ही है। निम्न में से कौन सा एक दुश्चिंता विकृति का प्रकार नहीं है? क्वेश्चन ये है हमारा ना, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? काया रूप विकार, ऑप्शन सी काया रूप विकार is the right answer. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर, काया रूप विकार जो होता है मैंने आपको बताया भी था इसके बारे में, काया रूप विकार का प्रकार है। चलिए ट्वेंटी टू है हमारा, काया रूप विकार का प्रकार है। ट्वेंटी टू का सही आंसर ऑप्शन डी सभी, पीड़ा पीड़ा विकार, परिवर्तन विकार, स्व स्वकायु दुश्चिंता, मतलब क्या होगा, पीड़ा होता है तो ये क्या काया रूप, काया मतलब शरीर, जानते हो ना। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, सभी लोग जानते हो अपन को क्या करना है, बस हम लोग को पढ़ना है और अच्छे से एग्जाम देना है, इसीलिए आप लोग पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। निम्न में से किसका संबंध द्रव्य संबंध विकार से है? निम्न में से किसका संबंध द्रव्य संबंध विकार से? ट्वेंटी थ्री का सही आंसर आपका हो जाएगा option C the right answer. A और बी दोनों द्रव्य निर्भरता और द्रव्य दुरुपयोग का जो संबंध है द्रव्य संबंध विकार से है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, निम्न में से किसे भावात्मक रोग कहा जाएगा? सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन, याद रखिएगा बी, उत्साह विषाद और उत्साह विषाद मनोविकृति को भावात्मक रोग कहा जाएगा। नेक्स्ट है हमारा question number twenty four, twenty five, bulimia एक रोग है। बुलिमिया एक रोग है जिसमें रोगी को क्या होता है? बुलिमिया में रोगी को क्या होता है? ट्वेंटी फाइव का सही आंसर ऑप्शन सी, भूख अधिक लगती है बुलिमिया में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, मानसिक दुर्बलता में व्यक्ति की बुद्धि होती है। मानसिक दुर्बलता में व्यक्ति की बुद्धि होती है, याद रखिएगा क्या इसमें भूख अधिक लगती है ना, मैंने लगवाया, हाँ भूख अधिक लगती है, बिल्कुल सी सही है। मानसिक दुर्बलता में बुद्धि व्यक्ति व्यक्ति की बुद्धि होती है, कैसी होती है? ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर ऑप्शन बी सत्तर से नीचे होती है। आप लोग याद रखिए आईक्यू टेस्ट मैंने बताया था, अगर आईक्यू टेस्ट बुद्धि लब्धि प्राप्त करते हैं हम लोग, जिसका सौ रहता है ना उसको हम सामान्य के अंतर्गत रखते हैं, और सौ से ज़्यादा रहता है समझिए कि वो बहुत तेज है, ब्रिलियंट है, ओवर ब्रिलियंट टैलेंटेड है। नेक्स्ट है ट्वेंटी सेवन, विभ्रम तथा भ्रम का संबंध किस विकृति से है? विभ्रम तथा भ्रम का संबंध किस विकृति से है? तो ट्वेंटी सेवन का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा, याद रखिएगा मनोविदलता से। विभ्रम तथा भ्रम का संबंध मनोविदलता से है साथियों। नेक्स्ट है मनोविदलता के बारे में पढ़ाया भी मैंने है, चैप्टर वाइज Objective Questions अगर आपने नहीं किया है तो प्लीज आप लोग कर लेंगे। चैप्टर वाइज Objective Questions मैंने ऑलरेडी करा दिया है, तो आप लोग कर लीजिएगा चैप्टर वाइज।
चैप्टर वाइज करा दिए हैं जी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, मनोविदलता के धनात्मक लक्षणों में से किसे शामिल करेंगे? मनोविदलता के धनात्मक लक्षणों में से किसे शामिल करेंगे? तो 28 का सही आंसर आपका हो जाएगा बिल्कुल option D the right answer, option D the right answer, याद रखिएगा। सभी भ्रम शक्ति, विभ्रांति, असंगठित चिंतन एवं भाषा जो है मनोविदलता के धनात्मक लक्षण में शामिल किया जाता है। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन आपको हार्ड भी लग रहे होंगे साथियों, क्योंकि Selected Questions है, N C E R T का बिटवीन क्वेश्चन है, तो ये सब क्वेश्चंस में भी आ सकता है, ठीक ना, में भी आ सकता है, लेकिन क्वेश्चंस बैंक जो है वो आपका हंड्रेड परसेंट है कि उसमें से आपके जो होंगे फोर्टी फाइव से लेकर फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। इसलिए आप क्वेश्चन बैंक को जरूर से जरूर पढ़ लोगे। क्वेश्चन बैंक का मैं प्रैक्टिस सेट वीडियो जल्द ही लाने वाला हूँ, कल से ही लाऊंगा practice set video question bank का, तो उसको भी आप लोग पढ़ लेंगे। ट्वेंटी नाइन नंबर हमारा है, क्योंकि ये सब जो है ये सब तो कंफर्म नहीं रहता है, ये सब रहता है कि आएगा, कहाँ से आएगा, क्या आएगा, लेकिन जो क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन रहता है वो बिल्कुल कंफर्म रहता है कि fifty percent forty five percent question जो होंगे क्वेश्चन बैंक से आएंगे ही आएंगे, तो उसको आप लोग पढ़ना है। दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार बीस तक पढ़ जाइए, केवल दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार बीस तक का पढ़ जाइए, आपका पूरा पूरा फिफ्टी परसेंट जो होगा ऐसे ही आपका ऑब्जेक्टिव बन जाएगा, फिफ्टी परसेंट बन जाएगा, तो बाकी तो मेरी वीडियो से आपको हेल्प मिल ही जाएगा। ट्वेंटी नाइन है हमारा, ट्वेंटी नाइन है हमारा ऑप्शन ट्वेंटी नाइन, संज्ञानात्मक का संबंध किस मानसिक विकृति से है? संज्ञानात्मक यानी कॉग्निटिव, कॉग्निटिव कहते हो ना आप लोग, याद ही होगा स्पेलिंग। तो संज्ञानात्मक का संबंध किस मानसिक विकृति से है? ट्वेंटी नाइन का सही आंसर ऑप्शन है विषाद, विषाद is the right answer. Next हमारा थर्टी नंबर क्वेश्चन है, last question of this video, thirty number question साथियों, सेट थर्ड हमारा चल रहा था, तो सेट थर्ड का लास्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व के विभाजन के लिए मनोविदलता पद का सब प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? व्यक्तित्व के विभाजन के लिए मनोविदलता पद का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो थर्ड का सही, थर्टी का सही आंसर ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ब्लीयूलर। ब्लीयूलर ने व्यक्तित्व के विभाजन के लिए मनोविदलता पद का प्रयोग सबसे पहले किया था। फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको तो ये वीडियो पूरी याद वाद हो ही नहीं होगी, क्योंकि कुछ नाम भी ऐसे थे, टेढ़ टेढ़ टुकुर नाम भी थे, जिसके कारण आपको उतना याद भी नहीं होगा। तो मैं आपको एक बहुत अच्छा सिंपल सा ट्रिक बताता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, पीडीएफ मैं आपको वहाँ दे दूंगा। और जो लोग टेलीग्राम नहीं यूज करते हैं व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा, आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे और वहाँ से आपको क्या करना है, मैं आप, आप वहाँ से पीडीएफ लेते जाइएगा और अच्छे से पढ़िएगा। मैं आंसर सहित आपको पीडीएफ देता हूँ, आंसर हाईलाइट कर मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा, रट लीजिएगा कुछ देर, एग्जाम में ही तो करना है, बस छब्बीस दिन के लिए तो याद करना है, क्योंकि नंबर लाना है अभी। जिसको जिसको पढ़ाई करना था अच्छे से उन्होंने उन लोगों ने कर लिया पूरे साल में। अब जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं केवल मार्क्स के लिए पढ़ रहे हैं, तो मार्क्स के लिए पढ़ रहे हैं तो आप लोग को थोड़ा सा रटना पड़ेगा ही, थोड़ा सा रटिए, समझने वाली समय आप लोगों की गई, अब थोड़ा रटने वाला काम भी करना है। और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की वीडियो, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की वीडियो भी आप लोगों को चाहिए ही चाहिए, तो वो वीडियो मैं आपको बना कर दूंगा। अभी मैंने दो सेट करा दिया सब्जेक्टिव का, 25 क्वेश्चंस मैंने कराए हैं, 26 से मैं आज शाम को 26 क्वेश्चंस नंबर से कराऊंगा क्वेश्चन को, तो आप लोग रेडी रहेंगे क्लास के लिए। Okay, take care all of you, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। कैसा लगा आपको ये क्लास नीचे कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। वीडियो समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। Take care all of you.